नमस्कार विद्यार्थे मित्रों, हुँ सुनिल सर आपनू हाल देख स्वागत करूँछू, आजे आपणे धोरन नव विशय सामाजिक विग्णान प्रक्रन्सूड आबोहवा विशय अभियास करी रहाँचे। आजे आपणे आबोहवा ने असर करता परिबढ़ विशय अभियास करी रहाँचे। तो आबोहवा ने कया परिबढ़ो असर करे चे। तो प्रुथ्वी सपादी पर तापमान, वातावरणिय दबान, पवनो, भेज, वर्सात, वगेरे वातावरणिय घटोको ना प्रमाण वित्रण पर अंकुष तरावता किटला परिबढ़ो चे। आपड़ो आबोहवा ने असर करता परिबढ़ो चे। अने भारत निए आबोहवा ने असर करता परिबढ़ो ने बात कर चुँन अकसान। तो वी ध्यार्थिमी तो अक्सांस कैरी थे आबो हवाने असर करें चे तो प्रुथवी सपपाटी पर आबो हवाना प्रकार जेते प्रदेशना अक्सांस प्रमाणे बडलाई चे आबो हवाना तत्वोनों वित्रण मोटा भागे अक्सांसोंने अनुसरें चे परिक्सानी अंदर आप पूछाएशे कि बे अक्सांस वच्चे 119 किलोमीटर नू अंतर जोवा मड़ेशे विशय वृतनी आसपासना प्रदेशों मा सूर्य ना किरणों लब्बग लंब पड़ेशे तेथी त्यां बारे मास आपने खर्मी पड़ेशे अन्य एना कारणे भारतनी अंदर उष्णकटी बन अन्य समसित उष्णकटी बन दिया एम बे प्रकानी आपो हवा किया परिस्ती धरावता विभागों मा वहिचाई जाएचे हवे बीजू जे समुद्र ती अंतर समुद्र विस्तार जमिनना प्रदेशोना अंतर ए आबो हवाने असर करता बीजू परिबड गणवामा आवेचे हवे विद्यार्थ मित्रो ध्यान राग्यो सूर्यनी गर्मी संगर्वानी तथा तेने आपले करवानी सकती जमेन अने पाणेनी अंदर जुदी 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 जुवा मडे चे परेणा में समूद्र अने तेना किनाराना नजिक ना जे भूमी विस्तारों छे तियां आबो हवा सम अनुबवाई छे जे आरे समूद्र किनारा थी दूरना जे भागो आवेला छे लेके दूरना भागो तरब जता आबो हवा आपनने विशम जोवा मडे छे यानू उदाहरन आपने जोईए तो भारत मा मुंबई दरिया किनारे आवेलू होवाने कारणी त्यार सम आबो हवा रहे छे जे आरे तेना थी थोडूक दूर नागपूर के दिल्ली ना दरिया किनारा थी दूर होवा थी त्या विशम आबो हवा अनूपवाई छे हवे त्रीजू कारण चे समूद्र थी उन्चाई हवे समूद्र सपाटी थी वातावरनी जेम उन्चे जैए तेम हवा नू दबान और हवा नू ताप मान घट्तु जोवा मडे छे आपड़े जोईए तो वदू वर्साथ पडे है एना उदारणों जोए तो हिमालाई नी जे आपड़े जोए कि हिमालाई छे ए हिमालाई नी पर्वतनी उन्चाहिने लिदे बव उन्चा सिखरो बारे मास बरफ बरफ्ती छवायला रहे छे बेजवाड़ी हवा उन्चे चड़ता ते ठंडी बने छे अने तेना कारणे आपने वर्षाद आपे छे असम मेगालाई नी पहाडी प्रदेशो नी जेम उन्चाहि वत्ती जाये छे तेम तेम वर्षाद नों प्रमाल पना अपने वत्तु जोवा मने छे अने साम्माने रिते वाद करिये तो प्रुथ्वी सपाटी थी उन्चे जता 165 मीटर नी उन्चाहि एक सेल्शेस अथवा 1000 मीटर नी उन्चाहि मीटर 6.5 सेल्शेस जिटलू प्ताप मार कटे छे हवे आपने वाद करिशू वातावर्यन दबाण अने पवन ए आब हवाने कैरीते असर करे छे तो भारत ए उत्तर फूर्विय व्यापारी पवन वाड़ा छेत्रों मा आवेलो छे हवे आपवन एलेके व्यापारी पवन जे उत्तर गोराद मा उष्ण कटी बंदिय विश्तार मा गुरू दाब पटना भारे दबाणना पट्टा सर जाईजे हवे आपट्टा सर जाईजे एना कारणे आजे उत्तर पूर्विय जे व्यापारी जे पवनो छे ए पुरूथवी धरी ब्रह्मनने कारणे मरडाईने व्रुसे व्रुत तरफ वाई चे अने भूतकाण मा दर्याई मार्गे थता व्यापार माटे आ पवनो लाब आपता होवाने कारणे व्यापारी पवनो तरीके उडखवामा आवे चे परिक्सानी अंदर पूछाई चे के व्यापारी पवनो कने केवाब तेना जवाब आवशे के भारत उत्तर पूर्व जे भाग छे ए व्यापारी पवननो भाग गणवामा आवे चे आ पवन उत्तर गोराद एलेके उष्ण कटी बंद मा भारे हवानू दबान सर्जाई चे तेना कारणे आ पवनो पुरुथवीनी धरी ब्रह्मनने कारणे मरडाई ने व्रुशे व्रुथ तरफ बाई चे अने भूदकार मा आ पवनो ए दर्याई मारगे व्यापार माटे उप्योगी हता ते थी तेने व्यापारी पवनो केवामा आवे चे हवे आजे व्यापारी पवानो चे ये भूद बाग माती उत्पन्थता होआने कारणे तेमा भेजनू प्रमाण ओचू आई छे परन्तु भारत ना दक्सी भारत मा त्रणे बाजू समुद्र आवेला चे इतले के दक्सी ने हिंद मा सागर पच्छी में अरब सागर अने पूर्वमा बंगार नी खाडी चे अने विशाल जड राची ने कारणे आ पवनो भेजवाडा बने चे तेथी भारत नी अंदर वदू वर्षार आपे चे त्यार पची आपने जुईए के सियाडामा हिमालैनी उत्तरे भारे दबाण थाई चे अने आ दबाण थाई चे अने एना ठंडा अने सुका पवनो उत्तर तरफ थी दक्सिन तरफ हडवा दबाण वाडा समुद्र तरफ वाई चे अने त्यार आ कारणे उनाणा नी अंदर मद्देश या अने भारतना भूमी भागना उन्चा तापमाने कारणे हवायनो हलकु दबाण रच्छाई चे उनाडानी अंदर मद्देश या औने भारत ना किटलाग प्रदेशों ने अंद उंचु तापमा नेकारन हवानू हलको दबान रचाये छे औने आज समय हिंद महासागरूपर पन भारे दबान रचाये छे औने हिंद महासागरूपती जे हलका पवणों छे ते खेचाये ने अने आप पवणों दक्सिंग पच्छिं मौसमिंग पवणों पन केवामा आवे छे औने आप पवणों जेरे हिंद महासागरूपती वाई छे ते वो भेजवाडा होवाती भारतमा वर्साद आपेशम। हवे परिक्सानी अंदरा पूछाएशे के भारतनी जे घटनाओ छे एनि कई-कई घटनाओ असर करेचे हवामाने तो द्यानाखो के भारती विश्थार्थी दूर आवेला केटलाग प्रदीशों केरके विशीश प्रकानी घटनानों आकल लेशे अन्य ज्यामानी आबोहवानी आपड़े प्रणालियने वाद तफाव सजाजे तो भारतनी अंदर हवामानुपा जे श्ट्रेम पच्छी मी विख्षो अलनी नो आईस्सी टी जोन जेवी घटनाओ भारतनी आबोहवाने असर करेचे अन्य भारतनी आपड़े आबोहवा वाद करी तो एकंदर मौस में आबोहवा जोवा मड़ेचे हवे विद्यार्धिमित्रो द्यान डाको हवे भारतनी रूतू चक्रानी वाद करीशो तो आपणा देशमा लगबग बे बे मासना समय दर्मियान हवा माननू लगबग एक सरकू रहे जे बे बे मासना समय गणाने आपणा भारतनी इंदर आपड़े रूतू तरीके उड़किये जे बारतम परंपरा गत्रिते 6 रूतू ओ गणवामा आवे जे जे विके हैमन्त, सीसीर, वसन, ग्रिश्म, वर्षा अने सर्वस्ट अने आ रूतू मा नजिक नजिक आवती होवाने कारणे हवाली परिशितिमा आपणे कोई तफ़ जोवा मणतो नथी तेथी 22 रूतू साथे गणे ने आपणे त्रांड रूतू गणवामा आवे जे भारतमा तो कई त्रांड रूतू, सीत रूतू, इलेके सीयाडू, उश्न रूतू, इलेके उनाडू, वर्षा रूतू, इलेके चोमासू अने भारतमा रूतू स्पष्टो रिते बढ़लाते जुवा मड़े जे, जे रे सीयाडानी अंदर ठंडीनो पराम थाएशे, उनाडानी अंदर क्रमसा तापमानमा वतारो थाएशे, अने चोमासू बेस्त हवामा भेज वत्ता वर्षा दावेशे अने बीजी वात करी हवे, तो भारत सरकार नी दिल्ली खाते आवेली हवामान खाता नी कचेरी भारत नी आबो हवाना संदर बे समग्र विश्वल वर्ष नी चार रूतू विपाजित करी छे परिक्सानी अंदर पूछा चे द्यान राग जो विद्यार्थी मितों के भारत नी जे हवामान खाता नी कचेरी दिल्ली मा आवेली छे अने एने भारत नी आबो हवाने चार रूतू मा विपाजित करी छे एक सीत रूतू जैने सी आडो एनो समय गारो आप्रेचे डिसेम्बर ती फेबरु आडी बे उश्ण रूतू उन्णाडो जैनो समय गारो छे मास्ती मे वर्षा रूतू जून ती सप्टेम्बर हवे जे आपने माटे नवी छे नी वर्थन रूतू जैने पाचा फर्ता मुस्मी पवणों क्यावा मावर छे एनो समय गारो छे ओक्टोम बरती नवेम्बर हवे विद्यार्थी मित्रो आतमने रूतू चक्र छे एना विचे तमे जान अच्छो हवे विद्यार्थी मित्रो ध्यान राखो सी आडॉत वीचे आपणे अपियास करिशो तो सी आडो ये नो समय गारो छे डिस्यम्बर ती फेबुरू वारी हवे भारत मा, डिस्यम्बर ती फेबुरू वारी अ त्रण मास नों समय गार आने आपणे सीत रूतू अथ conservatives स्मार सुधी सूर्याना कीरणू दक्सेन गोडादनी अंदर सीता पड़े छें। आप पवनों केवा हुआ छें। सूका अने ठंडा हुआ छें। अने सुका ठंडा होवाने कालाणे हवामान, सुकु अने ठंडू है चे अने आ रूतु दर्मियान आका साम्मा दिलते वाधडावगनू सुवच रहे चे हवे त्यार पचिन, भारत नी अंदर उत्तर पुरुव भारत ए प्रमाणमा वधू ठंडो रहे चे कारण के आ विश्तार समुद्र थी वधू दूर आवेलो चे अने त्यनों अमुक भार रण प्रदेश चे अने सियाडामा आ प्रदेश उपर हवानू भारे दबाण तैयार थाए चे तेथी पवन्नी दिशा बडलाई चे अहिना भारे दबाण माथी ठंडा अने सुका पवनो उद्बवे चे अने ज्यां छ्यां आ पवनों पहुचे चे त्या त्या तापमानमा घटाणो करेचे तो यह न उद्धारमाँ चे के दिलक मा सियाडानू तापमान 10 सेल्चिश करता निचू जाये चे अलहाबाद मा 100 सेल्चिश, कौल करता न problèmes अधार सेल्चेस नी आसपर तापमाले ज़े अवे आज समय दर्मियान हिमालय उपर तापमाद अत्यन्त उच्छू थाई जए जए सिमला दार्जलिंग मां जान्यवारी मासनू तापमाद पांच सेल्चेस जिटलू होई जए रे हिमालय उपर हिम वर्षा थाई जए त्यारे ठंडी औने भाहरे हवा उत्तर मैदान तरप गसी आवे चे परिणा में राजेस्थान औने गुजरात नी अंदर ठंडी नों मोजु फरी वडे चे पणिवखाद विद्याति मीत्रों काराण पूछाएचे परिक्षानी अंदर के राजेस्थान अने गुजरात मा ठंडीनों मोजु फरी वड़ेचे काराण समझाओ काराण के आ समय दर्मियान हिमालय पर हिम वर्षा थाईचे अने हिम वर्षानने काराणे ठंडी अने भारे हवाँचे ये उत्तरना मैदान मा ठाईचे अने उत्तरना मैदाननी अंदर राजेस्थान थाई अने कुजरात मा ठाईचे तेती कुजरातनी अंदर ठंडीनों मोज प्रवत्य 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 प्रवत अबने गोराद बनने गोराद इले उत्तर गोराद ने दक्सीन गोराद ने अंदर आसरे 30 अकसांस नी आसपास 8-15 किलोमीटर नी उन्चाए वातानमा सर्पा आकारे 38 वेगीला पवणों जुवा मड़े जे आ पवणोंने आपड़े जे श्ट्रीम तरीके ओड़किये जे अने आ पवणोंनी स्पीड लगवग 150 किलोमीटर रिटली ओह जे आने आ पट्टा मध्यभागना पवणोंनों वेग 400 किमी जिटलो रहे जे अने शियाडामा आ पवणों हिमालैना दक्षिन तूरा तरती वाई जे अने उनाडामा द्रीकल्पिये भारतनी उपर स्तिर थायला जोवा मड़े जे अने वद्दू उन्चाई आ पवणों वर्षाद लावा माटे बव मधाद रूप थाये जे अवे पच्छी में विख्षोब एतले पच्छी में एश्यामा रचातो जेश्ट्रीम ये पूर्व दिशामा वाई जे अने एनी असर आपने पच्छी मेशामा एश्याना देशो जिवाके उत्तरपुच्छी म भारत पाकिस्तार अने अफगानिस्थान मा जोवा मड़े जे अने आ पवणों मा घणी वख़ धुडना तोफावनों बांगला सुधी तेनी आड़ असर पवच्छे जे अने सियाडामा उतरवात मा आहला दायक वाताणने अवा नव विख्षोब पाड़े जे परिणामे उंचा पहाडे विश्तारमा घणी वख़त हिम वर्षा अने मेदानीमा पन वर्षा जोवा मड़े जे अने पच्छी में विख्षोब तवी पाक माटे आसर वात बने जे अने गुजरात मा आप पच्छी में विख्षोब ने कव मोसमी वर्षा तरीके उडखवा मा आवे जे जेने खेतीने पाक ने भदारे नुक्षामड़े हवे विद्याथी में तो द्यान सियाड़ो तो सियाड़ानी दर्मियान उतर भारत करता दक्सीन भारत नी स्थीती बव जूदिवा जे दक्सीन भारत आपने जुई उष्ण कटी बंदमा आवेलो जे अने ते व्रुषाय व्रुद्नी नचीक छे अने द्रीकल्पी आकार एलके त्राणे वाजी समुद्र जुआ मडे जुआ अने तेना अंदरना भागमा आवेला प्रदेशो समुद्र थी दूर नती तेथी सियाड़ानी अंदर उतर भारत जेवी दक्सीन भारत नी अंदर कातिल धंडी अनुबवा ती नती अने हीम वर्षा पन थती नती अने तापमान घणी वखत नी चूर्पन जत्तू नती एन उदारान आपी छें के जानिवारी मास मा कोचेनु तापमान 26 सेल्सियस मदूराईनु 25 सेल्सियस अने चेन्नाईनु 24 सेल्सियस जीतलो अपने जोवा मडे छें अने दक्सीन भारतना पहाडी स्थडू सियाडामा नीचा तापमान अनुबव करता नती दक्सीन ती उत्तर तरप जता तापमान गटालो थत्तू जाये छें अने भारतमा सियाडो खुब स्पूर्ति दायक आरुग्य वर्धक रुतु गणवामा आवेशा सियाडो लांबी अने ठंडी रातरीने कारणे वैली सवाडे जाकर अने धुम्मस जो अनुबवतायेशा अने दिवस्टूंको अने रात लांबी वैचे सियाडानी अन्दर जमिन पर्थिवाता पवणो सुक्का पवणो सामार्य वर्षार लावता नथी परंतु मोसमी पवणो बंगानी खाडीने उडंग दियावता भेज लावेचे अने आप ये जना काराने कोरो मंडल तडू पर वधू वर्षाद आपे छे अने उत्तर भारत मां पच्छी मी विक्सोप अने वंटों लेदे वर्षाद थाई छे गणी वखत पंजाब तता हर्याणा मां वर्षाद रवी पाकनी अनुकोड बने छे अने गुजरात मां क्यारेक वर्षाद पड़े छे अने अकवमस मी वर्षाद ने मां उठू तरीके पणवर रखवा मां आवड छे